नमस्कार में एक तौर आप देख रहें गामा टाइमस न्यूज अतिक एहमद हत्याकांड जएक बड़ी ख़बर सामने आ रहे जहां पुलिस के रिमांड में तीनों शूटर्स का कबूल नामा सामने आया है यह हैरान करने वाला कबूल नामा आपके सामने आये डालते हैं इस हत्याकांड में बड़ा खुलासा हमला करने वाले सनी ने उगला सच बताया इस गैंग से लिए थे हत्यार अधिक एहमद और उसके भाई अश्रफ की हत्या मामले में शूटर्स सनी ने पुलिस कस्टडी में बड़ा खुलासा किया है सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के मताबिक सनी ने बताया कि इन तीनों को दिल्ली के जितेंदर गोगी गिरो के संपर्क से हत्यार में ले थे आपको बताएदे कि सितमबर 2021 में जितेंद्र गोगी की रोहिणी कोट में हत्या करती गई थी जितेंदर हमेशा से ही लौरेंस बिश्नोई का बेहत खास था से NCR में एक बड़ी घटना करवाना चाहता था NCR कनेक्शन के जलते ही अतीक पर हमला करने वाले तीनो आरोपियों को गोगी गैंग में NCR चैनल की ID, बड़ा कैमरा और ID कार्ट इन्हें दिया था गोड तलब है कि तीनो हमलावर नकली मीडिया कर्मी बनकर पहुँचे थे इससे पहले पुलिस के सामने अतीक को गोली मारने वाले तीनो आरोपियों ने खबूल किया था कि वो लॉरेंस बिश्णोई के जैसा बनना चाहते हैं उन्होंने बता कि अस्पताल में पुलिस पर गोली चलाने का उनका कोई प्लान नहीं था तीनों मरने नहीं आये थे इसलिए सरंडर कर दिया बता दे कि सनी सिंग के अपराग का कनेक्शन यूपि के कई जिलों से भी मिल रहा है जालोन में भी सनी की क्राइम हिस्ट्री जुड़ी हुई है साल 2019 में वो अपने एक साथी के सार स्कॉर्पियो गाड़ी लूट कर भी भाग रहा था इस दोरान उसकी कदोरा पुलिस से मुट भेड़ भी हुई थी आये जानते हैं क्या था इन तीनों का प्लान अतीक पर हमला करने वाले तीनों आरोपियों का अस्पताल में पुलिस पर गोली चलाने का कोई प्लान नहीं था इन्होंने अपने बयान में साफ कहा कि ये लोग मरने भी नहीं आये थे इसलिए इन्होंने सरंडर कर दिया बता दे कि ये तीनों 12 अप्रेल को लखनों से बस के जरिये प्रियागराश पहुँचे थे तीनों ही कॉल्विन अस्पताल से तेड़ किलोमिटर दोर रेलवे स्टेशन के सामने होटल में रुके थे पहले 13 अप्रेल को ही कोट में अतीक अश्चरफ को मारने का प्लान था लेकिन उस वक्त इन्हें मौका नहीं मिला इसके बाद इन्होंने 15 अप्रेल की तारीक चुनी 15 अप्रेल को दिन में इन्होंने कॉल्विन अस्पताल की रेकी की दो नए मोबाइल भी खरीदे लेकिन इन्हें सिम कार्ड के लिए फर्जी आईडी नहीं जुटा पाए अतीक और अश्चरफ को गोली से उड़ाने के बाद डर पर काबू पाने के लिए इन तीनों ने जैश्री राम के नारे भी लगाए शूटरों का कहना है कि अब जेल में उनकी इज़त बढ़ गई है उनसे कोई काम नहीं करवा रहा आपको बता दे कि अतीक एहमद और उसके भाई अश्चरफ की मेडिकल के लिए ले जाते समय गोली मार कर हत्या कर दी गई थी इस मामले में तीन लोगों को गरफतार किया गया था फिलहाल तीनों हमलावर पुलिस के रिमांड में है इस खबर में फिलहाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ